लोगसबा चुनाओं नजदीक है और ऐसे में एक तरफ वीजेपी की पार्टी पूरी कोशिस कर रही है हर हाल में 2019 में पीम की कुर्सी के लिए मोदी को फिर से बनाने का और देख रही है जो सपना ये तो खेर आने वाला समय ही बताएगा लेकिन इतना साफ हो चुका है कि जनता अब मोदी सरकार की नीती और साजिस को समझ चुकी है वहीं दूसरी तरफ मोदी सरकार जनता के सामने नए फर्मूला लेकर ये साबित कर रही है कि वो जनता के चोकिदार है लेकिन इस बार भी मोधी सरकार की ये चाल नाकाम साबित हो चुकी है जहां सोसल मीडिया पर पूरा देश बीजेपी की धजिया उड़ा रहा है वहीं अब अखिलेश यादव ने बीजेपी पर जमकर निशाना साधा है और बिरुजगारी को लेकर मोधी सरकार पर सवाल उठा रहे हैं देखिये अखिलेश यादव ने बिरुजगारी को सबसे बड़ा मुद्दा बताया 2019 में पौने 2 करोड उवा पहली बार मदान करेंगे इनके लिए क्या विवस्थाय त्यार की जा रही है बरती बिरुजगारी से देश के युवा बेचैन है लेकिन इससे निपटने की वजाए सरकार नफरत की आग लगाए जा रही है ताकि असली मुद्दे उसमें जल कर राख हो जाए लोकसभा चुनाओं की तरब बढ़ रहे नरेन मोधी सरकार के लिए नोकरियों की कमी एक बड़ा सिर्दर्द बन रहा है दिसमबर 2018 में होए सी बोटर के एक सर्वे के मताबिक बोटर ये मान रहे हैं कि भारत जिन समस्यों से जूज रहा है उनमें बिरुजगारी सबसे बड़ी है बतादे चुनाओं में अब महच कुछी दिन रहे गए है ऐसे में देश में नोकरियों की स्थिती में साहिदी कोई सुधार हो पाया है लेकिन सवाल ये है कि नोकरियों की कमी का मुद्दा मोधी सरकार ना उधा कर चोकिदार चोकिदार खेल रहे हैं दूसरी तरफ अगर बात करें गोदी मीडिया की तो देश में पत्रकारिता का अस्थर इतना गिर चुका है असल मुद्दा किसी अखवार या चेनल पर नहीं है ना विरुजगारी की किसी को चिनता है ना किसान की ना सिक्षा की कोई बात करता है ना चिक्तिसा की अगर बात भी होती है तो बस धर्मवाद, जातिवाद और देश भक्ती की आज गरीब अपने छोटे छोटे खेद बेच कर प्राइविट इलाज करवा रहे हैं सरकारी अस्पताल उन्हें सुबधाय देपाने में असमर्थ क्यों हैं लोग गाउं छोड़कर शेहर जा रहे हैं जिसमें शेहरों पर दवाब बढ़ता जा रहा है हमारे देश के अबादी के 70% से ज़्यादे लोग गाउं में रहते हैं वहीं जनता समझ चुकी है कि BJP सरकार जनता के सामने चोकिदार चोकिदार सिफ इसलिए खेल रहे हैं ताके देश का ध्यान विरुजगारी, किसानों की आत्महत्या, संप्रदाइकता जैसे असली मुद्दे से देश का ध्यान हटाया जा सके कुल मिलाकर BJP की हमेशा से एक ही नीती रही है भक्तों और बेरुजगार युवाओ का उपियोग दंगा फसाद में क्या जाना स्मार्ट सिटी का सपना भी स्मार्ट विलिज के बिना अधूरा ही रहेगा किसान विज्ञान और नौजमानों के समस्याएं दफ्तर में धूल चाट रही है और वादों से ना तो किसी का पेट भर रहा है और ना किसी की प्यास बुझ रही है ऐसे मोड पर समाजवाद का महत्व उजागर होता है क्योंकि समाजवाद केवल एक रादनीतिक दल नहीं बलकि एक मान सकता है देश का भविश्ट आर्थिक समानता समाजिक नयाय और एकता से ही मजबूत बनाया जा सकता है यही सपना बाबा साहिब अमिटकर और लुया जी ने भी देखा था दूसरी तरफ सत्ता में बापसी की कोशिस में जुटी परधान मंतरी नयविन मोदी सरकार को इस सर्वे से जटका लग सकता है बता दे कि एक अनुमान के मताबिक साल 2011, 12 और 12, 17, 18 के बीच कि आमीन भारत में करीब 3.2 करोर कैजूल मजदूरों ने अपनी नोकरी खो दी अब आप ही सोचिए एक तरफ बिरुजगारी बढ़ रही है और आप बेफिक्र होकर अपनी राजनीती फैदे के लिए चोकिदार चोकिदार खेल रहे हैं आज मैं भारत के प्रतेग नागरिक से उमीद की एक नई डोर से जुड़ने की अपील करता हूँ ताकि हम और आप मिलकर भारत की राश्य एकता और अखटता को और मजबूद बनाने के साथ साथ उसे ब्रगर शील भी बनाएं और ये वचलने के हम खुश्यां तो बाटेंगे ही पर एक दूसरे के बोज को भी अपनी जिम्मेदारी समझेंगे और देश के हर नागरिक के कंदे से कंदा मिलाकर खड़े होंगे इस कारवा में सबसे पीछे चलने वालों का भी होसला बढ़ाएंगे और जरुद पड़े तो उनको अपने पीछ पर लेकर आगे बढ़ते चलेंगे जै समाजवाद जै हिंद इससे अच्छा होता अगर आपने और आपकी सरकार में सारे युवाओ को नोकरी मिल जाती इतना ही नहीं बलके आपने जो पाल साल में वादे किये हैं अगर वो ही पूरा हो जाता तो आज जनता आपसे सवाल नहीं कर रही होती वीरो रिपोर्ट नेशनल दस्तक फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करें लाइक करें कमेंट जरूर करें